Hi friends, welcome to the desk Deva English spoken class. Friends, English में टोटल फाइव causative verb होते हैं। वो फाइव causative verb क्या क्या हैं? Get, make, have, help and let. Okay friends, तो गेट और मेक के बारे में तो हम पहले ही जान चुके हैं, मैं इसके बारे में पहले ही ऑलरेडी वीडियो बनाकर डाल चुका हूँ। ओके फ्रेंड्स, आज हम सीखेंगे causative verb have का इस्तेमाल। तो as a causative verb have का इस्तेमाल हम वैसे सेंटेंसेस के लिए करते हैं जब कोई सब्जेक्ट कोई काम खुद ना करके किसी और से करवाता है। यानी कि इसमें अगर हम किसी काम की किसी और को रिस्पॉन्सिबिलिटी देते हैं, जिम्मेदारी देते हैं करने की, तो वैसे सेंटेंस को बनाने के लिए हम हैव का इस्तेमाल करते हैं। Okay friends, causative verb have का सेंटेंसेस का दो स्ट्रक्चर है। वो दो स्ट्रक्चर हैं। पहला स्ट्रक्चर है subject plus have plus person plus V one. दूसरा स्ट्रक्चर है subject plus have plus thing यानी non living things plus V three. Okay friends, तो हम सबसे पहले पहला स्ट्रक्चर को देखते हैं। इसमें हमेशा we one यानी कि वर्ब का पहला फॉर्म का इस्तेमाल होगा और सब्जेक्ट के बाद हैव और हैव के बाद किसी भी पर्सन यानी कि लिविंग थिंग्स का ही चर्चा होगा। ओके फ्रेंड्स, एक बात और कि गेट और मेक की तरह ही इसमें भी हैव ही मेन वर्ब है, एज अ मेन वर्ब होता है। ओके फ्रेंड्स, इसमें जो बेस वर्ब है वो जो इसके बाद वर्ब आता है उसका हमेशा we one आएगा और हैव का जो फॉर्म है वो टेंस के अनुसार ही बदलेगा। ओके फ्रेंड्स, अगर टेंस चेंज है, पास्ट इंडेफिनिट टेंस है तो हैव का सेकंड फॉर्म लगेगा हैड। अगर फ्यूचर टेंस का सेंटेंस है तो हैव से पहले विल का इस्तेमाल करेंगे। ओके फ्रेंड्स, तो हम सेंटेंसेस बनाते हुए समझते हैं। मैंने अपनी कार जोसेफ से बनवाई यानी कि सुधरवाई। I had Joseph fix my car. यहाँ पर हैड का इस्तेमाल हमने इसलिए किया क्योंकि ये पास्ट इंडेफिनिट टेंस का सेंटेंस है और पास्ट इंडेफिनिट टेंस में हमेशा वर्ब का सेकेंड फॉर्म का इस्तेमाल होता है। ओके फ्रेंड्स, अगर इसी सेंटेंस को हम ऐसे बोलेंगे कि मैं अपनी कार जोसेफ से ठीक करवाऊंगा यानी कि सुधरवाऊंगा, तो I will have Joseph fix my car. उसने डॉक्टर से अपनी आंखें चेक करवाई। He had a doctor check his eyes. मैं राम से पत्र लिखवाऊंगा। I will have Ram write letter. अगर इसको हम पास्ट में बोले, मैंने राम से पत्र लिखवाया, I had Ram write letter.
मैं अपने दोस्त से आपका काम करवाऊंगा। I will have my friend do your work. उसने अपने असिस्टेंट से मुझे कॉल करवाया। He had his assistant call me. तुम सुनील से अपनी टीवी सुधरवाओगे। You will have Sunil repair TV. Okay friends, ये था पहला स्ट्रक्चर। अभी दूसरा जो स्ट्रक्चर है वो क्या है? वो है subject plus have plus non living things plus V three. जब हम हैव के बाद किसी भी नॉन लिविंग थिंग्स की बात करेंगे तो उसके बाद हमेशा वी थ्री का इस्तेमाल करेंगे। ओके फ्रेंड्स, जैसे सेंटेंस है, मैंने अपने बाल कटवाए। I had my hair cut. यहाँ पर कट थर्ड फॉर्म का इस्तेमाल हुआ है। कट का सेकंड और थर्ड फॉर्म और फर्स्ट फॉर्म तीनों सेम होते हैं। Okay friends, cut cut cut. मैंने अपने बाल कटवाए। I had my hair cut. मैं अपने बाल कटवाऊंगा। I will have my hair cut. मैं अपने बाल कटवाने जा रहा हूँ। I am going to have my hair cut. Friends, एक बात और बता दूं कि ये जो दूसरा स्ट्रक्चर है हैव वाला, इस सेंटेंस को हम गेट से भी बना सकते हैं। जैसे मैंने अपने बाल कटवाए, I got my hair cut. मैं अपने बाल कटवाऊंगा, I will get my hair cut. Okay friends, in sentences को हम गेट से भी बना सकते हैं। मैं अपनी गाड़ी रिपेयर करवाऊंगा। I will have my car repaired. मैंने एक घर बनवाया। I had a house built. मैं आपकी बुक छपवा दूंगा। I will have your book printed. Okay friends, बस इतना जान लेना आप कि अगर हैव के बाद हम पर्सन का उल्लेख करते हैं, पर्सन, तो वी वन का इस्तेमाल होगा। अगर हम हैव के बाद किसी थिंग्स, नॉन लिविंग थिंग्स का इस्तेमाल कर रहे हैं हम वहाँ पे, तो वहाँ पर हमेशा वी थ्री का इस्तेमाल होगा। ओके फ्रेंड्स, ये हमेशा याद रखना। तो फ्रेंड्स, उम्मीद करता हूँ कि आपको causative verb have का इस्तेमाल अच्छी तरह से समझ में आ गया होगा। ओके फ्रेंड्स, फ्रेंड्स वीडियो अच्छा लगने पर लाइक ज़रूर किया कीजिए और फ्रेंड्स वीडियो को अपने किसी एक दोस्त तक शेयर भी किया कीजिए जिन्हें english sikhne की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। तो अब तक का हमारा वीडियो देखने के लिए thanks, thanks a lot and धन्यवाद। अगर आप शुरू से english sikhna chahte hain तो आप हमारे चैनल पर जाइए। हमारे चैनल पर जाने के बाद चैनल के प्लेलिस्ट में जाइए, ऊपर आपको प्लेलिस्ट लिखा नजर आएगा, उस पर आप क्लिक कीजिए। प्लेलिस्ट पर क्लिक करने के बाद सारे प्लेलिस्ट खुल जाएंगे और सबसे जो ऊपर वाला प्लेलिस्ट है english प्रैक्टिस क्लासेस, आप उस पर क्लिक कीजिए। उस पर क्लिक करने के बाद आपके सारे वीडियोज आ जाएंगे और इन सारे वीडियोज़ को आप ऊपर से शुरू करना देखना और एक एक करके देखना।